नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। Saran Lok Sabha Seat जिस पर lalu prasad yadav की बेटी चुनावी मैदान में उतरी है। lalu prasad yadav की बेटी rohini acharya इस बार चुनाव जीत का दावा करती हुई नजर आ रही हैं। वहीं सारण में lalu prasad yadav की बेटी rohini acharya के समर्थन में हुजूम भी देखने को मिलता है। जब rohini acharya रैली करती हुई नजर आती हैं तो उस रैली में उनके भाई tejashwi yadav भी शामिल होते हैं, पिता lalu prasad yadav भी शामिल होते हैं और वीआईपी अध्यक्ष मुकेश सहनी भी मौजूद होते हैं। यानी कि पूरा का पूरा महागठबंधन rohini acharya को जीत के कगार पर पहुंचाने के लिए उनका साथ देता हुआ नजर आ रहा है। ऐसे में आरजेडी की तरफ से ऑफर किया जा रहा है कांग्रेस पार्टी को और कांग्रेस पार्टी को लेकर ये कहा जा रहा है कि वो भी आए और उनकी बेटी के लिए चुनाव प्रचार प्रसार करते हुए देखे जा सके। Saran Lok Sabha Seat जिसमें छठे चरण पर मतदान होता हुआ नजर आएगा। 25 मई वो तारीख जहां पर rohini acharya की किस्मत का फैसला होगा कि क्या वो भारतीय जनता पार्टी के राजीव प्रताप रूडी के मुकाबले जीत पाएंगी या फिर नहीं। जो सवाल बना हुआ है, इन सवालों के बीच में चर्चाएं तेज हो चुकी हैं कि क्या pappu yadav सारण में rohini acharya का समर्थन करने के लिए पहुंचेंगे, क्या सारण में अपनी पत्नी के साथ मौजूद नजर आएंगे। रंजीत रंजन की बात करें, कांग्रेस पार्टी के सदस्य हैं और ऐसे में कांग्रेस पार्टी की तरफ से सांसद हैं बिहार से ही, तो चर्चाएं तेज हो रही हैं कि पत्नी जाएंगी तो क्या pappu yadav भी उनके साथ जाएंगे और क्या सारी नाराजगी को भूलते हुए बीमा भारती को साइड करते हुए, अगर बीमा भारती जो चुनाव जीत नहीं पा रही हैं, क्या ऐसे में pappu yadav ये भाप जाएं कि उनका कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा, तो क्या ऐसे में आरजेडी को अपना समर्थन देंगे ताकि आने वाले वक्त में pappu yadav के खिलाफ आरजेडी उतर ना सके? तो क्या rohini acharya के लिए समर्थन करते हुए pappu yadav देखे जा सकते हैं या फिर नहीं? जो सवाल बना हुआ है, इस सवाल के जवाब में निकलकर ये भी आ सकता है कि बिल्कुल क्यों नहीं कर सकते समर्थन, जब समर्थन वो राहुल गांधी का कर सकते हैं, प्रियंका गांधी वाड्रा का कर सकते हैं, कन्हैया कुमार का कर सकते हैं, जो कि उन्हें समर्थन देने के लिए निर्दलीय ही बिहार में मौजूद नजर नहीं आए थे। तो ऐसे में तो आरजेडी की तरफ से किसी और ने pappu yadav के खिलाफ तो बोला ही नहीं था, सिर्फ tejashwi yadav ही यहाँ पर pappu yadav के खिलाफ बोलते हुए नजर आए थे। क्या ऐसे में अब आपको लगता है कि pappu yadav को भी rohini acharya के समर्थन में आना चाहिए या फिर नहीं? क्या है आपकी राय? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखते रहे SPN9news। धन्यवाद।